नमस्कार किसान भाइयों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त को लेकर बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। आपको बता दें, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त इस तारीख को किसानों के अकाउंट में ट्रांसफ़र होगी। साथ ही में किसानों का जो है दो दो लाख रुपए तक का कर्ज माफ भी किया जाएगा। काफ़ी किसानों के अकाउंट में सत्रहवीं किस्त का चार हज़ार रुपये पहुंच चुका है। आपके अकाउंट में अब तक जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की कितनी किस्तें प्रोवाइड हो पाई हैं, सोलह किस्तें या फिर सत्रह किस्तें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो शुरू करें उससे पहले आप किस क्षेत्र से वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में अपने क्षेत्र का नाम जरूर लिखिएगा। और जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथियों जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल घंटे के निशान को दबा के नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें ताकि किसी भी प्रकार की अपडेट आप मिस ना कर पाएँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जी हाँ किसान भाइयों, बात करें प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को लेकर तो इस तिथि को सत्रहवीं किस्त जारी होगी और किसानों के अकाउंट में सत्रहवीं किस्त का पैसा जो है किस दिन जारी होगा इसको लेकर लिस्ट जारी हो चुकी है। पीएम किसान पेमेंट 2024, pm kisan yojana 17वीं किस्त डेट हुई जारी। इन लोगों के खाते में आएंगे चार हज़ार रुपये। लिस्ट में चेक करें अपना नाम है या फिर नहीं। बात करें तो भारत एक कृषि प्रधान देश है। देश में किसान प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इसी को लेकर आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। आपको बता दें, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो सत्रहवीं किस्त है उसका पैसा किसानों के अकाउंट में आना शुरू हो चुका है। देश के किसानों को करोड़ों रुपए का लाभ मिल रहा है। इसी के साथ किसान दिवस के ऊपर माननीय श्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्पष्ट रूप से ऐलान किया है कि किसानों की आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए modi sarkar जो है किसानों को छः हज़ार रुपये के रूप में आर्थिक सहायता राशि जो है वो उपलब्ध करा रही है ताकि किसानों की जो है आमदनी बढ़ सके। बात करें प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को लेकर modi sarkar ने ऐलान किया है कि किसानों के अकाउंट में लोकसभा चुनाव से पहले सत्रहवीं किस्त का पैसा ट्रांसफर कर दिया जाएगा। वहीं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के बाद किसानों का दो लाख रुपए तक का कर्ज भी माफ़ किया जा रहा है। kisan karj mafi को लेकर modi sarkar ने स्पष्ट रूप से ऐलान किया है कि दो लाख रुपए तक की कर्ज माफ़ी का लाभ किसानों को जो है वो भी लोकसभा चुनाव से पहले तीन चरणों में kisan karj mafi का लाभ दिया जाएगा। जैसे ही kisan karj mafi की प्रक्रिया शुरू होगी आपको हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर जानकारी दी जाएगी। इसके लिए साथियों चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मिलेंगे साथियों जल्दी अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, राम राम।